Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. So last lecture के अंदर हमने डिस्कस किया था रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में। तो आज के लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है laws of refraction. तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। ऑलराइट, सो देखिए हमारे पास दो laws of refraction है, तो जल्दी से हम इसको पहले रीड कर लेते हैं। पहला पॉइंट ये कहता है the incident ray, the refracted ray and the normal at the point of incidence all lies in the same plane. देखिए अब इसका मतलब क्या होता है, सेम प्लेन का बेसिकली मतलब क्या होता है। देखिए अगर आपको याद होगा कि हमने क्या किया था कि मेरे पास एक मतलब मीडियम वन है, ठीक है, मान लीजिए क्या है मेरा मीडियम वन है और ये है मेरा मीडियम टू, ठीक है, this is my medium two. अगर एक रे ऑफ लाइट आपकी एंटर करती है फ्रॉम मीडियम वन से मीडियम टू के अंदर, ठीक है, तो ये क्या था मेरा, ये जो टोटल लाइन मैं बना रहा हूं ये क्या है आपका, this is your normal, ये क्या है आपका, this is your normal, ठीक है, और ये क्या है आपका इंसिडेंट रे, राइट। तो रे ऑफ लाइट जो है वो आपकी बेंड कर जाती है from its original path, from its original path. तो मान लेते हैं कि ये रेयरर से डेंसर जा रहा है, तो it will bend towards the normal, ठीक है। अब जो पहला पॉइंट है ना जिसमें ये कह रहा है कि मेरा इंसिडेंट रे, नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड ये एक ही प्लेन पे लाई करते हैं, तो एक ही प्लेन का मतलब ये होता है कि देखिए जैसे आपके सामने अब ये जो, जो ब्लैक बोर्ड है वो आपको दिखाई दे रहा है ना, अब इस ब्लैक बोर्ड के अंदर रे ऑफ लाइट आपकी एंटर कर रही है और उसके बाद वो अपने पाथ को चेंज भी कर रही है। तो एंड जैसे वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है ना, ना वो बाहर की तरफ आएगी ना वो अंदर की तरफ जाएगी, वो उसी पर्टिकुलर प्लेन पे रहेगी। तो इसका मतलब होता है all lies in the same plane. Clear हो गया? सो हमेशा याद रखना कि जब एक रे ऑफ लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम के अंदर जाती है तो ना वो बाहर की तरफ आती है ना वो अंदर की तरफ जाती है, वो जिस प्लेन पे आ रही है, जो ray of light after refraction भी उसी प्लेन पे रहती है। तो ये मतलब होता है all lies in the same plane का। अब हम बात करते हैं दूसरे की। दूसरा ये कहता है, आपका जो दूसरा बेसिकली पॉइंट है वो ये कहता है कि the ratio of the sine of angle of incidence, that is I, to the sine of angle of refraction R is constant for a pair of given media. देखिए अब आपको मैं इसके बारे में समझाता हूं। देखिए ये मेरा इंसिडेंट रे है ना, तो ये क्या है मेरा एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ये मेरा रिफ्रैक्टेड रे है, तो ये क्या है मेरा एंगल ऑफ refraction है, ठीक है। तो अब ये सेकंड पॉइंट क्या कहता, वो ये कहता कि मान लीजिए अगर रे ऑफ लाइट आपकी एंटर कर रही है from medium one to medium two, तो मीडियम वन पर इसका कौन सा एंगल है वो है आई, तो आप उसका साइन ले लीजिए, ठीक है। फिर जब वो मीडियम टू में जाएगा तब उसका साइन से इसको डिवाइड कर दीजिए, मतलब मैं यहां नीचे क्या डालूंगा, साइन ऑफ आर डाल दूंगा। तो जब मैं sine I by sine R करता हूं तो आप मानेंगे नहीं कि ये एग्जैक्टली मेरे refractive index of medium two with respect to one आ जाता है।
ये एक एक्चुअली ज्योमेट्रिकल मेथड है मेरे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को फाइंड करने का। आपको मैंने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में बता दिया था कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब था कि the speed of light in air to the speed of light in medium, जिस मीडियम में बेसिकली वो ट्रेवल कर रहा है। तो ये स्पीड की रेशियो को कहा जाता था रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। बट अगर मैं मैथमेटिकली मतलब ज्योमेट्रिकली अगर इसको फाइंड करना चाहूँ तो sine i by sine r करके भी हमारी जो वैल्यू है वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आ जाती है। अब अगर मैं एंगल ऑफ इंसिडेंस को चेंज करूँगा तो उसके with respect to angle of refraction भी ऑटोमेटिकली चेंज होता है, सच that कि जब भी मैं इनकी रेशियो निकालता हूँ ना sine i by sine r की, वो हमेशा मेरे refractive index of medium two with respect to one ही आता है। तो यहाँ पे आएगा refractive index of two with respect to one. So इस पर्टिकुलर लॉ को स्नेल्स लॉ भी कहा जाता है, जिसमें कहा जाता है the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction is always constant, और वो कांस्टेंट क्या होता है मेरा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। क्लियर हो गया? I hope आपको ये laws of refraction समझ में आ गए होंगे। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूं कि मेरे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का एक और फॉर्मूला होता है। तो चलिए अब हम वही देखते हैं। तो देखिए हमने ये पढ़ा था कि मेरा वन म्यू टू जो होता है वो speed of light in medium one divide by speed of light in medium two के बराबर होता है, राइट। देखिए हमने एक एक्सप्रेशन ये भी पढ़ा हुआ है कि जो स्पीड होती है वो उसकी वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी के प्रोडक्ट के बराबर होती है, ये हमने पढ़ा था ना। और हमने ये भी कहा था कि ये फ्रीक्वेंसी जो है वो कभी भी चेंज नहीं होती जब वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम के अंदर जाती है, पढ़ा था इसके बारे में। क्यों? क्योंकि ये डिपेंड करता है सिर्फ उसके सोर्स ऑफ लाइट पे। तो अगर ये टर्म आपका कांस्टेंट है तो इसका मतलब ये हुआ कि जो स्पीड है वो डिपेंड करता है वेवलेंथ के। तो इसका मतलब मैं ये भी कह सकता हूं ना कि अगर आपकी रे ऑफ लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो उसके वेवलेंथ में भी चेंज आता है। क्लियर? अब मैं इस फॉर्मूले का इस्तेमाल यहां पर एक नया फॉर्मूला बनाने के लिए यूज करूंगा। देखिए v1 है ना, मैं यहां पे लिख दिया lambda one into F, clear हो गया। और ये जो है यहाँ पे आ जाएगा लैम्डा टू इंटू एफ। देखिए एफ के नीचे कोई नंबर नहीं लगा रहा because वो क्या है, कांस्टेंट है आपका। तो अब मैंने क्या किया, अब मैंने इन दोनों को कैंसिल कर दिया। लैम्डा टू क्या है, lambda two is the wavelength in medium two. तो वेवलेंथ इन मीडियम टू को निकालने के लिए मैंने लैम्डा वन को उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से डिवाइड कर दिया। तो देखिए इस फॉर्मूले से हमें ये बात तो पता लगती है कि हमारी जो वेवलेंथ है वो वन बाय म्यू टाइम्स हो जाती है अगर वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर करती है। I hope आपको ये फॉर्मूला समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब मैं आपको एक काम करता हूं, एक फुल फ्लेज फॉर्मूला दे देता हूं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को फाइंड करने के क्या-क्या तरीके हैं। तो चलिए अब हम वही देख लेते हैं। तो जब मैं बात करता हूं एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की, जैसे कि अगर रे ऑफ लाइट आपकी मीडियम वन से मीडियम टू में जा रही है तो पहला फॉर्मूला तो है speed, uh, of light in medium one to speed of light in medium two. Clear हो गया, पहली बात तो ये था आपका।
दूसरी बात हमारी ये होती है कि sine of angle of incidence in medium one divide by sine of angle of refraction in medium two. So इसके रेशियो से भी मैं अपने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को फाइंड आउट कर सकता हूँ। दूसरा था एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की टर्म में, याद है आपको जब मैंने कहा था कि ये वन है ये टू है, तो ऊपर क्या आ जाएगा आपके पास टू आ जाएगा और नीचे absolute refractive index of one आ जाएगा। और चौथा जो अभी हमने किया कि अगर ये वन से टू में जा रहा है तो वन में क्या वेवलेंथ है न्यूमरेटर में वो आएगा और टू में क्या वेवलेंथ है वो आपका नीचे आएगा। तो ये जो अब आप देख रहे हो ये एक फुल फ्लेज फॉर्मूला है to find the refractive index. Clear हो गया? सो, देखिए कितने आसानी से हमने ये सब चीजें डिराइव करी और I hope अब आपको समझ में आ गया होगा ये कैसे डिराइव हुई थी। ठीक है जी, चलिए अब हम बात करते हैं कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। So factors affecting refractive refractive index, ठीक है। तो पहला फैक्टर जिस पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपकी डिपेंड करती है वो है nature of the medium. Nature of the medium. देखिए ये हम अच्छी तरह जानते हैं कि अगर एक रे ऑफ लाइट किसी दूसरे मीडियम में एंटर करती है तो स्पीड में कोई ना कोई चेंज आता है, ठीक है। अगर आपकी स्पीड ऑफ लाइट ज्यादा स्लो हो जाती है जब वो ट्रेवल करती है एक मीडियम से दूसरे मीडियम के अंदर, तो उसका मतलब होता है कि उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, ज्यादा है। और अगर मेरी स्पीड ऑफ लाइट जो है वो ट्रेवल कर रही है एक मीडियम से दूसरे मीडियम के अंदर और जो स्पीड है वो आपकी एकदम से इंक्रीज हो जाती है, तो इसका मतलब ये होता है कि उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, कम है एज कंपेयर टू जिस मीडियम से वो आपकी लाइट जो है वो आपकी ट्रेवल कर रही है। क्लियर हो गया? तो नंबर वन तो ये डिपेंड करता है नेचर ऑफ मीडियम के अंदर। तो दूसरा जो फैक्टर है वो है आपका टेम्परेचर, ठीक है, that is temperature. अब ये टेम्परेचर पे कैसे डिपेंड करते हैं मैं आपको एक एग्जांपल लेके समझाता हूं। देखिए मान लीजिए कि आपकी एक रे ऑफ लाइट है और वो ट्रेवल कर रही है air to air to water, ठीक है जी, एयर टू वाटर आपकी ट्रेवल कर रही है। अब ऑब्वियस है कि air to glass it will bend towards the normal. Clear हो गया, क्योंकि रेयरर से डेंसर मीडियम में एंटर कर रही है। और मान लेते हैं कि जिसका टेम्परेचर है वो नॉर्मल है, 27 डिग्री सेल्सियस जो है वो इसका नॉर्मल टेम्परेचर है। अब अगर मैं टेम्परेचर को राइज कर दूं पानी की ना, तो पता क्या होता है, तो एक्चुअली में टेम्परेचर राइज करने से जो रे ऑफ लाइट जो है ना, जब वो वाटर में एंटर करती है तो उसके स्पीड में ज्यादा डिक्रीज नहीं आता। क्योंकि बेसिकली क्या होता है कि जब आप उसके टेम्परेचर को राइज करते हो तो उसकी जो डेंसिटी है उसमें क्या आता है, थोड़ा सा डिक्रीज आ जाता है। और डेंसिटी डिक्रीज होने से क्या होता है, जो स्पीड ऑफ लाइट है वाटर के अंदर वो पहले के मुताबिक थोड़ा तेजी से मूव करता है। और क्योंकि स्पीड अब मेरे इस पर्टिकुलर मीडियम में तेज मूव कर रहा है, सो देयरफॉर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की जो वैल्यू है वो आपकी थोड़ी सी कम हो जाती है।
ठीक है। सो इस बात को हमेशा याद रखना कि विद इंक्रीजिंग टेम्परेचर, जैसे 27 डिग्री सेल्सियस है तो मान लेते हैं कि ये आपका 100 डिग्री सेल्सियस पहुँच जाता है। सपोज जस्ट मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, 100 डिग्री सेल्सियस पे पहुँच जाएगा ना, तो इसके जो, अ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है ना वो आपकी बेसिकली डिक्रीज हो जाएगी। तो जितना बेंड पहले आया था, जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे ज्यादा ये डेविएट हुआ है, तो अब थोड़ा सा आपका कम डेविएट करेगा फ्रॉम इट्स ओरिजिनल पाथ, ठीक है, अब थोड़ा सा कम डेविएट करेगा from its original path. So temperature rise होने की वजह से जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है किसी मीडियम का वो डिक्रीज होता है, बिकॉज जो स्पीड ऑफ लाइट है ना वो उस पर्टिकुलर मीडियम में तेज हो जाएगी। सो मेरे वेलोसिटी में ज्यादा चेंज ही नहीं आएगा एज कंपेयर टू एयर से जब वो, अ, किसी वाटर या किसी मीडियम में एंटर करता है। तो इसी वजह से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू आपकी डिक्रीज कर जाती है। क्लियर हो गया? तो चलिए अब हम बात करते हैं अपने जो थर्ड फैक्टर है जिस पे ये डिपेंड करता है, वो है आपका wavelength, that is wavelength. अब देखिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि मेरी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वेवलेंथ होती है। कैसे? देखिए अभी तो फॉर्मूला बताया कि लैम्डा टू होता है वन अपॉन म्यू आपका। सो बेसिकली आपका, अ, अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा है तो वेवलेंथ की वैल्यू क्या हो जाती है, कम हो जाती है। अब मैं अब आपको एक बात बता दूँ कि अगर मैं अपने व्हाइट लाइट की बात करता हूँ तो व्हाइट लाइट के केस में wavelength of red is greater than wavelength of violet होता है, ये हम अच्छी तरह जानते हैं। इसलिए refractive index of red less than होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वायलेट के। अब इसका मतलब क्या होता है refractive index of red is greater than refractive index of violet? तो देखिए इसका मतलब सिर्फ इतना है कि अगर मैं रेड के पर्सपेक्टिव से बात करूँगा तो वो कम बेंड करेगा टुवर्ड्स द नॉर्मल, बिकॉज उसकी स्पीड में ज्यादा चेंजेस नहीं आएँगे। लेकिन अगर मैं वॉयलेट की बात करूँगा तो वो ज्यादा बेंड करेगा टुवर्ड्स द नॉर्मल, बिकॉज उसकी स्पीड में ज्यादा चेंज आएगा। तो जब हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की बात करते हैं तो हम डेंसिटीज के रिलेटेड कोई बात नहीं करते। हम ये नहीं कहते कि अगर उसकी वेवलेंथ में चेंज आ जाएगा तो इसका मतलब होता है कि अगर, अगर आपने मान लीजिए, आ, मैं रेड अंदर डाल रहा हूँ वो ऑरेंज कलर बाहर निकलेगा। <laughs> देखिए ऐसा कुछ भी नहीं होता। आ, सिर्फ इतना होता है कि जब एक रे ऑफ लाइट किसी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो उसकी स्पीड में चेंज आता है। स्पीड में चेंज आने का मतलब होता है उसकी जो वेव की लेंथ है वो थोड़ी कंप्रेस हो जाएगी अगर कम होनी हो, और या फिर एलोंगेट हो जाएगी अगर वो वेवलेंथ आपकी ज्यादा होनी हो। और इसके अलावा और कुछ भी नहीं होता, ठीक है। सो अब आपने ये बात को अच्छी तरह समझना है कि जब मैं कहता हूँ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसी का ज्यादा है तो उसका मतलब ये है कि वो ज्यादा बेंड करेगा टुवर्ड्स द नॉर्मल, और अगर मैं कहता हूँ किसी का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है तो उसका मतलब है वो कम बेंड करेगा टुवर्ड्स द नॉर्मल बिकॉज उसकी स्पीड में ज्यादा चेंज नहीं आया है। आई होप आपको ये जो फैक्टर्स है ये समझ में आ गए होंगे। तो चलिए अब मैं आपको एक ना क्वेश्चन करवाता हूँ ताकि आपको ये और अच्छे से समझ में आ सके। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में कहता है कि the diagram below shows two parallel rays A and B of red and violet respectively incident from air on air glass boundary, ठीक है। Complete the diagram showing the refracted rays for them in the glass. तो देखिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ एक रेड की और अगर मैं बात करता हूँ एक वॉयलेट की, तो रेड की केस में ये कम डेविएट करेगा फ्रॉम इट्स पाथ, क्योंकि इसकी रेड की जो वेवलेंथ होती है वो ज्यादा है तो उसके लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होने का मतलब है it will come deviate towards the normal, ठीक है।
अ, अगर मैं वॉयलेट की बात करूं तो इसकी वेवलेंथ सबसे कम होती है, अगर कम होती है तो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होगा, मतलब, मतलब ये हुआ कि it will bend more towards the normal. So देखिए अगर मैं बात करता हूं रेड की तो वो कम डेविएट करेगा टुवर्ड्स द नॉर्मल, और अगर मैं वॉयलेट की बात करूं तो वो ज्यादा बेंड करेगा टुवर्ड्स द नॉर्मल। क्लियर हो गया? कहता है how do the speed of the rays differ in glass. तो ऑब्वियस बात बेटा ये है कि रेड का वेवलेंथ क्या है आपका, अ, वेवलेंथ ज्यादा है, तो जो स्पीड है ना आपकी, अ, ग्लास के अंदर वो ज्यादा होगी। और वॉयलेट के केस की अगर मैं बात करूं तो उसकी वेवलेंथ कम है, तो जब वो एंटर करेगा, अ, मेरे ग्लास के अंदर तो उसकी स्पीड ज्यादा डिक्रीज करेगी। क्लियर हो गया? तो ये बात आपने यहाँ पे बेटा समझनी है। Uh, are the two refracted rays in the glass parallel? No, they are not. As you can see that they are not parallel to each other because the red ray will bend less toward the normal and the violet ray will bend more towards the normal. ठीक है, तो ये बात प्लीज हमेशा याद रखना। So how does the refractive index of glass differ for the two, uh, two rays? देखिए मैंने अभी आपको बताया कि wavelength of red is greater than wavelength of violet, so therefore refractive index of red is less than refractive index of violet. So in case of violet, the ray of light will bend more towards the normal and red will bend less towards the normal. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो आज के लेक्चर के अंदर हमने डिस्कस किया laws of refraction के बारे में, और साथ ही साथ हमने ये जाना कि और कौन से फॉर्मूलेज होते हैं जिससे हम अपने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को फाइंड आउट कर सकते हैं, और साथ ही साथ एट द एंड हमने स्टडी किया फैक्टर्स अफेक्टिंग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ठीक है, आई होप आपको, अ, ये जो टॉपिक है ये समझ में आ गया होगा। तो अब आपने क्या करना है, जल्दी से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और ये नोट्स जो है वो डाउनलोड कर लीजिए, अ, और साथ में जो मैंने टेस्ट वहां रखा हुआ है तो वो कंडक्ट कर लीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.